तो चलिए दोस्तों, बनाते हैं बहुत ही टेस्टी नाश्ता। टेस्टी के साथ ये बहुत ही हेल्दी रहेगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आप इस नाश्ते को कभी भी बनाकर खा सकते हैं, चाहे तो बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। इसके लिए मैंने 1.5 कप सूजी लिया है, 1 कप दही लेंगे और उसी कप से 1 कप पानी डाला है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। इसमें मैंने आधा कप के करीब और पानी डाला है और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम इसे ढक देंगे और ढककर करीब 10 मिनट के लिए हम इसे साइड में रख देंगे। दोस्तों, ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी होता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। बड़े से लेकर छोटे तक सभी लोग इसे बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। मैंने गैस पे पैन रखा है, पैन में तेल डाला है, जीरा डाला है, हरी मिर्च डाला है और अदरक काट कर डाला है। अब हम इसे कुछ सेकंड के लिए हम इसे भून लेंगे। इसे भूनने के बाद मैंने इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है। प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भूनना है। जब प्याज भून जाएगा तो हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और इसे भी करीब 1 मिनट के लिए हम भून लेंगे, या फिर जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाता थोड़ा सा, तब तक हमें इसे भुनना है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और ये अमचूर का पाउडर डाला है। आप चाहें तो इसके जगह पे चाट मसाला भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया डाला है, स्वाद के अनुसार नमक और 2 उबले हुए आलू को ग्रेट कर लिया था, उसे हमने इसमें डाल दिया है। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मीडियम आंच पे हमें इसे भून लेना है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। तो हमारा आलू का मसाला बन गया है। तो सूजी को देख लेते हैं। तो सूजी बहुत ही पहले से गाढ़ी हो गई है। तो अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और 2 चुटकी मैंने इसमें बेकिंग सोडा डाला है। आप चाहें तो इसमें ना भी डालें, लेकिन मैंने इसमें 2 चुटकी बेकिंग सोडा डाला है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद मैंने इस तरह से सैंडविच वाला एक पैन गरम किया है। अब हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और जो हमारा सूजी का घोल है उसमें हम इस तरह से चम्मच से डालेंगे। इसका एक हमें पतला सा लेयर इस तरह से चाहिए, हमें ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, इसे पतला ही रखना है। इसे हम ढक देंगे और इसे हम पकने देंगे।
तो मैंने करीब इसे 2 मिनट के लिए ढक कर रखा था। तो अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा देंगे। आप देख सकते हैं ये ऊपर से सूखा हुआ लग रहा है, तो ये अच्छे से पक चुका है। तो अब मैंने इस पे पिज़्ज़ा सॉस लगा दिया है। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस ना हो तो आप टमाटो केचप लगा सकते हैं या फिर शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं। अगर वो सब भी आपको पसंद ना हो तो हरा हरा चटनी लगा सकते हैं इस पर। उसके बाद मैंने इसके साइड में मसाला लगा दिया है, जो आलू का हमने मसाला बनाया था। अब एक तरफ से इस तरह से उठाते हुए हमें इसे कवर कर देना है इस तरह से। तो आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है, बहुत ही करारी बनी है हमारा ये नाश्ता। बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बच्चों को टिफ़िन में भी सुबह सुबह आप बना कर दे सकते हैं। अगर आपको आज की रेसिपी मेरी अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में इसी तरह की रेसिपी लेकर। तब तक के लिए।